हालेलुया, प्लीज दा लोर्ड ओल ओफ यू सबको जैम सिखी, स्वागत है आप सबका हमारे यूटूब चैनल में, डेली वर्ड ओप गोड के लिए सस्क्राइब करे हमारे यूटूब चैनल हौले गोस्प्रेडर्शन को और बैल आइकन को जरूर दबाए आए हम मेरी भविशेवाणियों की पुस्तक में से आज के पवित्रवचन को पढ़ते हैं जो परमेशर के दास प्रेरित अंकुर यूसुब निरूला जी के द्वारा लिखा गया है हमारा आज का पवित्रवचन है परमेशर की बुलाहट में मुसीबतों का आना जैसे प्रेरितों के काम नौ अध्य है उसकी 23-25 आयत में लिखा जब बहुत दिन बीट गए तो यहुदियों ने मिलकर उसके मार डालने की युक्ति निकाली परन्तों उनकी युक्ति शाउल को मालूम हो गई वे तो उसके मार डालने के लिए रात दिन फाटकों पर लगे रहे थे परन्तों रात को उसके चेलों ने उसे लेकर टोकरे में बढ़ाया और शपरनाहब पर से लटका कर उत्तर दिया हालेलुया मेरे बीरियों कि आप जानते हैं कि हर एक व्यक्ति के जीवन में परमेशर के अलग-अलग बुलाहड है और सारे लोग इस बुलाहड को पूरा नहीं कर पाते क्योंकि जब परमेशर अपनी योजना किसे के भी जीवन में रखते हैं तो उस जीवन या सेवा को पूरा करने के लिए आपके जीवन में तरह तरह की मुसिवते आते हैं जिस तरह हम बाइबल में प्रेरितों के काम की पुस्तत में प्रेरित पोलोस के बारे में पढ़ते हैं कि पोलोस के जीवन में परमेशर की एक बड़ी योजना थी कि वह परमेश्य का दास होकर यानि परमेश्य का प्रेरित होकर उसकी सेवा करे जब हम बाइबर में पढ़ते हैं कि पोलोस को उस सेवा या बुलाहड को पुरा करने के लिए तरह तरह के स्ताव विरोध का सामना करना पड़ा क्योंकि उसे हर एक हालात में लड़ना सिका रहे थे ताकि वह मजबूत बने जो उसकी जिन्दगी में स्ताव था उसका विरोध हो रहा था वह उसको परवू में आगे लेकर जाने के लिए था मेरे पिरियों ऐसा क्यों होता है कि जब आप परमेशर की योजना के निचे होते हैं तो उसकी जिन्दगी में स्ताव विरोध और लड़ाई जगड़े होते हैं वह इसलिए ताकि शेतान आपको उस योजना को पुरा करने से रोक सके अगर एक व्यक्ति परमेशर की सिवा के लिए चुना गिया है और उसका अपने परिवार के साथ ज़्यादा लगाव है तो शेतान आपके परिवार पर हमला करता है ताकि वह परमेशर से दूर हो जाए और अपने बुलाहड को पुरा ना कर सके अगर किसी का अपनी मित्तर से ज़्यादा लगाव है तो शेतान उस मित्तर पर हमला करता है और उसे परमेशर की योजना को पूरा करने से रोकता है जैसे पॉलोस के जीवन में शेतान ने विरोध को इस्तमाल किया पर पॉलोस परमेशर में बना रहा बाइबल में अगर आप किसी भी नवे के बारे में पढ़ते हैं तो उनके जीवन में परमेशर की योजना को पूरा करने के लिए तरह तरह की मुसीबते आई पर उन्होंने परमेशर और अपनी योजना में बने रहकर परमेशर की सेवा को किया इसलिए मेरे पिरियों अगर आप परमेशर की योजना के नीचे हैं और आपके जीवन में तरह तरह की मुसीबते आ रही हैं तो आप उनसे निराश होकर नहीं बैटनो गबराना नहीं है बलकि परमेश्वर पर भिरोसा रखना और उसके वचन में बने रहना है परमेश्वर आपको इस वचन के द्वारा आश्शित करें आमीन यह एंगिकार आपकी तरफ से किया जाए शर्फ रक्तिमार परमेश्वर इस वचन के लिए मैं आपका धन्यवाद करती हूं पिता मैं एंगिकार करती हूं कि मैं अपनी आपके मर्जी को ही पूरा करूंगी निराशा और मुसीबत से नहीं डरूंगी बलकि आप और भरोसा रखूंगी पर वो येश्यो मसी के नाम ही आमीन आमीन God bless you all of you सब को जैम सिकी Please the Lord